एक बार की बात है, एक गाव में अचनक चूरी बढ़ने लगी, उस काव में हर रात किसी ना किसी के घर चूरी हो जाया करती थी, चूरी इस तरह से हो रही थी कि पुलिस भी चूरों को पकड़ नहीं पा रहे थी उस काव में एक लड़का रहा करता था जिसका नाम धर्मराज था धर्मराज की उम अभी मात्रो नौव साल की थी धर्मराज एक बहुत बहुत समय से चोरों को पकड़ना चाहता था एक दिन उसे पता चला कि चोर कीस रास्ते से आते हैं उसने अपने हाथों को थोड़ा सा काटा और उस रास्ते के एक पेड़ के ऊपर चल कर बैठ गया उसने अपने हाथों को इसलिए काटा था कि उसे नीद न आये जब आधी राथ हुई तो करीब पाँच चोर गाष में उस रास्ते से घुज गये जब बहुत चोर गाओं में घुज गए तो धर्मराज ने आधे से आधी गाओंवालों को जगा दिया वो अपने साथ बहुत से गाओंवालों को लेकर उस रास्ते के पास छुप गया जिस रास्ते से बहुत चोर जाने वाले थे आखे कर बहुत चोर, चोरी करने के बाल वहां आही गए फिर क्या था? सारे गाववाले ने मिलकर सभी चोरों को पकड़ के पुलिस के हवाले कर दिये सारे गाववाले धर्म राद की हिम्मत की तारिफ कर रहे थे आसा करती हूँ कि यह कहानी आपको बहुत पसंद आई होगी कहानी पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब, एंसर जरूर करे और इस कहानी पर आपकी क्या राय है? हमें कमेंट करके जरूर बताए